राधे राधे दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आज की हमारी कहानी का नाम है दहेज। पापा, आप मेरा वो गुरूर हो जो कोई भी कभी भी नहीं तोड़ सकता है। एक फैसला आपने लिया था बिना मुझे बताए, और आज एक फैसला मैं ले रही हूँ, लेकिन सबको बताकर करूँगी ताकि कुछ लोगों के लिए सबक हो और कुछ लोगों के लिए मिसाल। उर्मिला ने अपने पापा की तस्वीर को हाथ में उठाकर कहा और फिर मोबाइल पर किसी से बात करके जल्दी से बैग पैक किया और सासू जी को ये बोलकर कि पापा की तबीयत ठीक नहीं है, इसीलिए फौरन जा रही हूँ, ये बोल मायके के लिए निकल पड़ी। कहने को तो उसके मायके का रास्ता सिर्फ ससुराल से दो घंटे का है, लेकिन आज ये रास्ता भी उसे बहुत मीलों दूर लग रहा था। अभी सिर्फ सात महीना पहले ही उर्मिला की शादी शिवम से हुई थी। बचपन में बिन माँ की सांवली सलोनी उर्मिला पापा के दिल की धड़कन थी। उर्मिला के आंख से एक भी आंसू निकलते तो उसके पापा राजीव जी कोहराम मचा देते। दादी अक्सर उलाहना देती, देख लेना राजीव, ये तेरी काली माई एक दिन तेरा सब कुछ लूट कर ले जाएगी, रास्ते पर लाकर खड़ा कर देगी। इसकी शादी के लिए तुझे अपना घर बार सब लुटाना पड़ेगा, तब जाकर इसके डोली ससुराल में उतरेगी। राजीव भी हंसते हुए उर्मिला को कंधे पर बिठाकर कहते, अरे अम्मा, काहे चिंता करती हो, बिटिया अपनी किस्मत खुद लाती है और मेरी उर्मिला काली माँ का अंश है, देखना एक दिन ये मेरी नैया पार करवा देगी। दादी तब पैर पटकती रह जाती। उर्मिला सांवले होते हुए भी उसके तीखे नैन और भोली सूरत जल्द ही लोगों को अपनी ओर आकर्षित कर लेती थी। पढ़ाई लिखाई के साथ साथ नाच गाना और घर गृहस्थी में सभी कार्यों में उर्मिला दक्ष थी। जो उर्मिला से एक बार मिलता उसकी प्रशंसा किए बिना नहीं रहता। लेकिन दादी की बात कुछ हद तक सही होने लगी थी। लड़के वाले आते, उर्मिला से मिलते, बात करते, लेकिन बात रंग पर आकर रुक जाती। दादी के उलाहने भी तेज हो चुके थे। एक दिन शीतल छांव की तरह शिवम उर्मिला की जिंदगी में आया। कुछ अड़चनों के बाद उर्मिला शिवम की हो गई। ससुराल जाते ही बहुत जल्द उर्मिला ने पूरा घर अच्छे से संभाल लिया। वैसे तो उसके सास ससुर उसे कुछ कहते नहीं थे, लेकिन जब भी कोई उर्मिला की तारीफ करता तो दोनों यही कहते कि बच्चों का फर्ज होता है अपने माता पिता की सेवा करना। जब जायदाद पर हक मांगते हो तो सेवा भी उसी हक से करो, और फिर हमारे बाद सब इन्हीं का तो है। अभी शादी को तीन महीना ही बीते थे कि उर्मिला की दादी की तबीयत खराब होने की खबर आई। उर्मिला जब अपने शहर पहुंची तो उसे एक बात बहुत खटक गई। उसके पापा उसे अपने घर की जगह एक किराए के फ्लैट में ले गए? उर्मिला ने पूछा तो राजीव जी ने प्यार से सिर पर हाथ रखते हुए कहा, तुम्हारे जाने के बाद उस बड़े घर में अच्छा नहीं लग रहा था और फिर साफ सफाई में भी परेशानी हो रही थी। तेरी दादी की भी तबीयत ठीक नहीं, इसीलिए उसे बेच इस छोटे से फ्लैट में आ गए। तू ये सब सोचना छोड़, जा जल्दी से दादी से मिल ले। आज उर्मिला को याद आ रहा था कि वो जब तक दादी के पास थी, दादी उसे इशारों ही इशारों में कुछ बताना चाहती थी, लेकिन पापा के आसपास रहने के कारण वो ठीक से बता नहीं पाई और फिर दादी ने दुनिया ही छोड़ दी। सब क्रियाक्रम के बाद कुछ दिन पापा के साथ रहकर भारी मन से उर्मिला ससुराल वापस आ गई। चाहती तो बहुत थी कि पापा को भी साथ ले आए, लेकिन बेटी के ससुराल में पानी भी नहीं पीना चाहिए बोलकर पापा ने उसे भेज दिया। आने के बाद रोज की दिनचर्या में सुबह शाम पापा से बात करना और उन्हें अपना ख्याल रखने की हिदायत देना नहीं भूलती थी। इधर कुछ दिनों से फोन पर बात करते हुए उसने महसूस किया कि उसके पापा बात करते करते कहीं खो जाते हैं या फिर वो कुछ ऐसा बोलने लगते हैं कि लगता है कि वो चीजें और वो बातों को भूलने लगे हैं। उर्मिला ने सास से मायके जाने की बात कही तो उसने साफ मना कर दिया। बहू बाप का ज्यादा मोह मत किया करो, अब यही तुम्हारा घर संसार है, इसे संभालो, मेरे बाद ये सब तुम्हारा ही है। शिवम से कहा तो उसने वादा किया कि वह जल्द ही उसे मायके ले जाएगा। ये इत्तेफाक था या भगवान की मर्जी, आज उर्मिला को मार्केट में दूर के रिश्ते की बुआ मिल गई। मायके के रिश्तेदार कहीं भी मिल जाए, बेटियों को ऐसा लगता है कि उसका मायका ही मिल गया। बुआ के साथ कैफे में बैठकर सबके बारे में पूछने लगी। बात करते करते अचानक बुआ ने ताना मारा, तुम तो बहुत खुश होगी अपने ससुराल में। वैसे चाची ठीक ही कहती थी कि एक दिन तुम घर बार सब लुटवा दोगी और देखो ना वही हुआ। तुम्हारी शादी के लिए भैया को अपने पुश्तैनी मकान से हाथ धोना पड़ा और छोटे से किराए घर में शिफ्ट होना पड़ा। इसी गम में चाची भी चल बसी और सुना है कि भैया की भी तबीयत ठीक नहीं रहती, उन्हें भूलने की बीमारी हो रही है। ये आप क्या कह रहे हो, मेरी शादी, मकान सब लुट गया?
आप मुझे सब साफ साफ बताइए। उर्मिला जी उत्तेजित होकर बोली, तुम्हारी शादी के ठीक एक दिन पहले तुम्हारे ससुराल वालों ने शर्त रखी थी कि शादी तभी होगी जब भैया वो पुश्तैनी मकान उनके बेटे शिवम के नाम कर देंगे। तेरे फेरे होने से पहले कागज उनके हाथ में होने चाहिए। घर मेहमानों से भरा था। तुम्हारे हाथ में शिवम के नाम की मेहंदी लग चुकी थी। पहले ही तुम्हारी शादी में काफी अड़चन आ रही थी और अब ये रिश्ता भी टूट जाता तो तुमसे शादी कौन करता। और फिर जो कुछ भी भैया का है वो एक दिन तुम्हें और तुम्हारे पति को ही मिलना था। यही सब सोचकर भैया ने मकान के पेपर बनवाकर तुम्हारे सास ससुर को दे दिए। पग फेरे होने के बाद उन्हें घर खाली करने को बोल दिया गया। बुआ के मुंह से अपनी शादी का इतना बड़ा सच सुनकर उर्मिला के पैरों से जमीन खिसक गई। किसी तरह वो वापस आ गई और तुरंत कैब बुक करके निकल गई। दूसरे दिन अकेली गई उर्मिला ससुराल पहुंची, लेकिन साथ में उसके पापा भी थे। उसने कसकर पापा के हाथों को मजबूती से पकड़कर उन्हें घर के अंदर ले आई। मम्मी जी, पापा जी, आज से मेरे पापा यहीं रहेंगे। शिवम, आपने गेस्ट रूम ठीक करवा दिया है ना? उर्मिला की बात सुनकर उर्मिला के सास ससुर भौचक्के रह गए। तुम्हारा दिमाग खराब तो नहीं हो गया है बहू? तुम्हारे पापा बेटी के घर रहेंगे तो लोग क्या कहेंगे? सासू जी उर्मिला का हाथ पकड़कर बोली और फिर राजीव जी की तरफ देखते हुए बोली, अरे आपकी बेटी तो नादान है, लेकिन क्या आपको भी अपनी इज्जत का ख्याल नहीं? लोगों को पता चलेगा तो क्या इज्जत रह जाएगी हमारी? राजीव जी हाथ जोड़कर, समधन जी आप नाराज मत होइए, मैंने उर्मिला को बहुत समझाया लेकिन इसने अपनी कसम दे दी, इसीलिए साथ चला आया। लेकिन मैं चला जाऊंगा, यहाँ नहीं रहूंगा, आपकी इज्जत पर आंच नहीं आएगी। इज्जत? अरे इज्जत का ख्याल किया तभी तो पापा ने आपकी नाजायज मांग को भी मान लिया। मुझे सब पता चल चुका है कि आपने मेरे पापा को किस हद तक मजबूर किया था। अपनी बेटी के भविष्य के लिए उन्होंने अपना सब कुछ लुटा दिया। मेरे पापा मेरा वो गुरूर है जो कोई भी कभी भी नहीं तोड़ सकता। और फिर मैंने तो आपकी ही कही बात का पालन किया है। आप ही सबसे कहती है कि बच्चों का फर्ज होता है अपने माता पिता की सेवा करना। जब जायदाद पर हक मांगते हो तो सेवा भी उसी हक से करो। और फिर हमारे बाद सब इन्हीं का तो है। आपने मेरे पापा की जायदाद अपने बेटे के नाम करवा ली।
इसलिए शिवम और उसकी पत्नी यानी कि मैं, हम दोनों का फर्ज है कि अब उनकी जायदाद हमारे नाम पर है तो सेवा भी हमको ही करनी पड़ेगी। आपके बेटे को इसमें कोई एतराज नहीं, अगर आपको है तो बता दीजिए, क्योंकि रूल सबके लिए एक ही होगा। अगर मेरे पापा यहाँ नहीं रहेंगे तो मैं और शिवम अपने पापा को लेकर पुश्तैनी मकान में चले जाते हैं। वैसे भी ये घर किराए का है, आपके पास जायदाद के नाम पर कुछ गहने एफडी वगैरह है तो आप वो रख लीजिए, हमें नहीं चाहिए। उर्मिला की बात सुनकर ससुर जी शिवम को गुस्से से देखने लगे। पापा, उर्मिला ने मुझे कल रात ही सब बता दिया था और यकीन मानिए पहली बार मुझे अफसोस हुआ है कि मैं आप लोगों का बेटा हूँ। खैर, जैसा कि उर्मिला ने कहा कि रूल सबके लिए एक ही होगा, जब जायदाद मेरे नाम पर है तो सेवा भी मुझे ही करनी होगी। आपने तो अपने बेटे की कीमत लगा दी और एक मकान के लिए मुझे बेच दिया। बहुत घाटे का सौदा किया आप दोनों ने। उर्मिला के पापा तो अब हमारे साथ ही रहेंगे, अब आप देख लीजिए कि आपको कहाँ रहना है। शिवम की बात सुनकर दोनों ही अपना सिर झुका लिया। उर्मिला और शिवम राजीव जी को उनके कमरे में ले गए। ये देखकर सास ससुर दोनों हाथ मलते रह गए। उर्मिला ने अपने सास ससुर को चेतावनी दी कि अगर उसके पापा के साथ कुछ भी गलत किया तो वो आप लोगों को नहीं छोड़ेगी। और राजीव जी को आज अपनी बेटी और दामाद पर गर्व हो रहा था और शिवम ने एक बेटा बनकर उनके सारे फर्ज पूरे किए। तो दोस्तों, आशा करती हूँ ये कहानी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। और इस कहानी पे आप लोगों की क्या राय है हमें comment करके ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।